नाफेड की सीमित रूप से ऊँचे दामों पर बिक्री किए जाने के कारण फिलहाल खुले बाजारों में चने की कीमतों में सुधार बनने लगा है। उधर मंडियों में चने की आवक भी काफी कम हो रही है। हल्के माल की आवक बढ़ चुकी है, जबकि डिमांड अच्छे दामों पर बनी हुई है। वहीं नाफेड के पास बेचने के लिए अब अब अधिक स्टॉक नहीं है, जबकि शादियों का सीजन रहने से भी चना दाल और बेसन में खरीदारी धीरे धीरे बढ़ रही है। मिली जानकारी के अनुसार दिसंबर के दूसरे सप्ताह के बाद चने में वायदा कारोबार शुरू होने की भी चर्चा बाजारों में जोरों पर चल रही है, जिसके चलते भी स्टॉकिस्ट सक्रिय हैं। व्यापारियों का कहना है कि चने की सोइंग में कमजोरी का अनुमान है। सोइंग 15 से 20 फीसदी के आसपास कम है, जिसे ध्यान में रखते हुए चने की कीमतों में एक तरफा तेजी की स्थिति बनी रह सकती है। आपको बता दें कि हफ्ते के दूसरे कारोबारी दिन इंदौर में चने की कीमतों में तेजी देखने को मिली। चना कांटा बढ़कर इक्यावन सौ रुपये प्रति क्विंटल पहुँच गया और इसके समर्थन में चना विशाल में भी तेजी देखने को मिली। सैंतालीस सौ से उनचास सौ रुपये तक भाव ऊपर में जा पहुँचे। वहीं डंकी चना बयालीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल बिकने लगा। चने की दाल में भी मांग धीरे धीरे बढ़ रही है, जिसमें पचास रुपए की फिलहाल तेजी दर्ज की गई है। उधर मसूर, मूंग, उड़द और तुअर में फिलहाल कोई बहुत ज्यादा उठापटक देखने को नहीं मिली। Bureau report, market times TV.